हाय डियर फ्रेंड्स, मैं doctor Meenakshi Goyal, gynaecologist, ND hospital Hisar. हमारे जो वीडियोस हमने अब तक बनाए हैं, काफ़ी सारे वीडियोस आप लोगों ने बहुत ज़्यादा लाइक किए हैं। उसमें बहुत ज़्यादा सवाल ये पूछा जाता है कि मेरे प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव है और अब मुझको ब्लीडिंग हो रही है, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरी प्रेगनेंसी ठीक है या नहीं है। इसलिए मैंने आज ये वीडियो बनाया है ताकि मैं आपके इस सवाल का जवाब दे सकूं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके सब्सक्राइब करने से हमारे को मोटिवेशन मिलता है ताकि हम अच्छे वीडियोस आप तक पहुंचाते रहें। तो डियर फ्रेंड्स, चलते हैं आगे। अगर आपकी प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आया है, जिसमें मतलब 2 लकीरें हैं, कई बार लकीर हल्की होती है, तो उस केस में आपको थोड़े दिन बाद रिपीट करके देख लेना चाहिए प्रेगनेंसी टेस्ट कि आपकी गाढ़ी लकीर आ रही है या नहीं आ रही है। और सपोज़ आपके फिर ब्लीडिंग आनी शुरू हो जाती है, जो कि हो सकता है हल्की ब्लीडिंग हो या फिर कई बार होता है कि एक पैड जैसे सोक हो रहा है या बहुत हैवी ब्लीडिंग हो रही है। तो सबसे पहले मैं आप सबको ये सलाह देना चाहती हूँ कि जब भी आपके प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है, 2-3 दिन के अंदर ही आपको एक गायनेकोलॉजिस्ट को अपने शहर में जो भी आपको लगता है अच्छी गायनेकोलॉजिस्ट है उनको दिखा लेना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग इन चीज़ों का सवाल यूट्यूब, फेसबुक, गूगल पे ढूंढते हैं, लेकिन एग्जैक्ट सवाल का जवाब आपको इन मीडिया में मिल जाएगा थोड़ा सा लेस लाइकली है, क्योंकि बहुत सारी क्वेरीज होती है आपकी, जो पर्सनल क्वेरीज जो होती हैं वो यूट्यूब से आपकी सॉल्व नहीं हो सकती। फिर भी मैं आपको कोशिश करूँगी समझाने की, अगर प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है और ब्लीडिंग चल रही है तो उसमें आपको क्या करना चाहिए। तो अगर प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है और उसके 2-3 दिन बाद ही आपको थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग शुरू हो गई, तो नॉर्मली जब पेशेंट मेरे पास आता है तो मैं बीटा HCG एक हार्मोन होता है वो कराती हूँ और उसको रिपीट कराती हूँ 2 दिन बाद, ताकि मुझे ये पता चले कि अंदर जो आपकी प्रेगनेंसी चल रही है वो ठीक है या नहीं है। अगर बीटा HCG एक हार्मोन होता है जो प्रेगनेंसी में बढ़ता है, अगर प्रेगनेंसी हेल्दी है तो अगर उसकी वैल्यूज़ बढ़ती हुई हैं तो मैं आपको ये बोल सकती हूँ कि आप भी प्रेगनेंसी के चांसेस हैं कि ये प्रेगनेंसी ठीक हो। लेकिन 100% मैं तब भी श्योर नहीं होती बीटा HCG अगर आपका बढ़ रहा है कि आपकी प्रेगनेंसी ठीक होगी, क्योंकि जब आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है उसके 20 दिन बाद ही अमूमन हमें बच्चे की धड़कन पता चलती है अल्ट्रासाउंड में। एक बार बच्चे की धड़कन आ जाती है उसके बाद ही कंफर्मेटरी हम आपको बोल सकते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी ठीक है। उससे पहले ये बोलना कि प्रेगनेंसी ठीक है थोड़ा मुश्किल होता है। तो अगर आपके जैसे 2-4 दिन हुए हैं और आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव है और आपको ब्लीडिंग हो गई, तो उस टाइम ये कहना बड़ा मुश्किल होता है कि प्रेगनेंसी ठीक है या नहीं। बस बीटा HCG ही एक ऐसा टेस्ट है जिससे हम कह सकते हैं कि हाँ अभी जो है वो उसके अंदर लाइफ है, वो आगे बढ़ रहा है, लेकिन ये आगे बढ़ के पूरा बनेगा, इसमें धड़कन आएगी, वो आगे टाइम के साथ ही पता चलेगा।
तो आपको क्या करना है, आपको अपने गायनेकोलॉजिस्ट को दिखाना है। नॉर्मली हम लोग कुछ हार्मोन सपोर्ट लिखते हैं, कई बार इंजेक्शन्स भी लगवाते हैं हार्मोन के आपको, ताकि जो आपकी जो ब्लीडिंग हो रही है वो रुक जाए। और आपकी बेड रेस्ट करने के लिए बोलते हैं, क्योंकि एक्टिविटी अगर आप ज़्यादा काम करोगे तो वो ब्लीडिंग बढ़ सकती है। तो बेड रेस्ट प्लस कुछ हार्मोन्स आपको एडवाइस किए जाते हैं जो आपको लेने होते हैं 10-15 दिन। हो सकता है उन दवाइयों पे ब्लीडिंग ना रुके, लेकिन कई बार ब्लीडिंग चलती चलती ब्लीडिंग में भी बच्चा और जो आपकी प्रेगनेंसी होती है वो आगे बढ़ जाती है। कई बार देखा गया है कि शुरू के 3 महीने प्लेसेंटा जिनका नीचे होता है या प्लेसेंटा अच्छे से नहीं जुड़ा होता तो थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग चलती रहती है और प्रेगनेंसी भी आगे बढ़ती रहती है। तो इसलिए अगर प्रेगनेंसी में आपको ब्लीडिंग हो रही है तो इसका मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि वो 100% बच्चा ख़राब ही होगा। हो सकता है प्रेगनेंसी में जो ब्लीडिंग चल रही है उसके चलते चलते भी आपका बच्चा आगे बढ़ जाए। लेकिन प्रेगनेंसी में अगर ब्लीडिंग होती है तो ये मिसकैरेज भी हो सकता है कभी भी, उसमें हाई चांसेस होते हैं, रिस्क होते हैं मिसकैरेजेस के। तो इसलिए जब भी पेशेंट आता है जिसकी ब्लीडिंग चल रही है, हम एक बार अल्ट्रासाउंड उसका 15 से 20 दिन बाद कराते हैं, जब उसका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है उसके, उसमें अगर धड़कन आ जाती है तो भी उसके बाद दोबारा रिपीट अल्ट्रासाउंड कराया जाता है 15 दिन बाद, ताकि हर 15 दिन बाद अल्ट्रासाउंड कराने से हमें ये पता चल जाता है कि चलती हुई ब्लीडिंग में प्रेगनेंसी आगे ठीक चल रही है या नहीं। बिना अल्ट्रासाउंड के ये कहना बड़ा मुश्किल होता है कि अब आपकी जैसे ब्लीडिंग चल रही है तो अंदर बच्चा ठीक होगा या नहीं होगा, क्योंकि जो बच्चे की धड़कन है वो 20 हफ्ते से पहले सिर्फ अल्ट्रासाउंड में ही पता चल सकती है। 20 हफ्ते के बाद हमको धड़कन हमारे जो डॉपलर होता है उस पर पता चल जाती है, लेकिन 20 हफ्ते से पहले वो जो धड़कन देखने का ज़रिया होता है वो अल्ट्रासाउंड होता है। दूसरी चीज़, ज़्यादातर जो भी ब्लीडिंग होती है शुरू के 3 महीने में ही होती है, उसके बाद जो ब्लीडिंग होती है बहुत कम चांसेस होते हैं कि ब्लीडिंग होगी। कभी कभी हो भी जाता है कि चौथे पाँचवें महीने में भी ब्लीडिंग हो जाती है। तो जब भी ब्लीडिंग होती है प्रेगनेंसी में एक अल्ट्रासाउंड ज़रूर कराया जाता है देखने के लिए कि बच्चा ठीक है या नहीं है। तो अगर आपको चौथे पाँचवें महीने में ब्लीडिंग हो जाती है तो कई बार प्लेसेंटा अपनी थोड़ी जगह छोड़ देता है, जिसकी वजह से थोड़ी ब्लीडिंग होती है और वो रुक जाती है, और उसमें इतने ज़्यादा चांसेस नहीं होते अबॉर्शन के जितने कि जो शुरुआत के 3 महीने में ब्लीडिंग हो रही होती है उनमें चांसेस होते हैं। तो अपने डॉक्टर को जाके ज़रूर दिखाइए। स्वस्थ रहिए, हैप्पी रहिए एंड खुश रहिए।